नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डाल दे हैं अचकी प्रमूख खबरों कर सिन्डी टी ट्वेंटे में भारत की एतिहासिक जीत रोहित शर्मा और विराट कौली के अर्धशतकों के बाद सुरेश रेना की ताबर तोट पारी की मदद से भारत ने शेन वाटसन के नाबाश चतक को बेकार करते हुए तीसरे और अंतीम T20 अंतराष्टिय मैच में आस्ट्रेलिया को साथ विकेट से हरा कर 3-0 से क्लीन स्विप किया और दुनिया की नंबर वन टीम बनी टीम इंडिया इस के लावा टेस क्रिकेट में नंबर एक और वन टे में नंबर दो टीम है आस्ट्रेलिया के 198 रन के लक्ष का पीछा करते हुए भारत ने रोहित और विराट कोहली के अर्धशत को के लावा रेना की 26 गेन में नाबात 59 रन की पारी से अंतिम गेन पर 3 विकेट पर 200 रन बना कर T20 क्रिकेट में लक्ष का पीछा करते हुए अपनी तीसरी सबसे बड़ी जीत दर्श की उलेक ने है कि आस्ट्रियाई क्रिकेट के 140 सालों के इतिहास में यह पहला प्रसंग है जबकि किसी विदेशी टीम ने आस्ट्रिया की सरजमी पर उसे किसी सीरीज में 3-0 से माद दी सीरिया में ब्लास्ट 71 शियाओ की मौत सीरिया की राजधानी दमिश के बाहरी इलाके में एक शिया दर्गाह के समीब बम विस्पोटों में कम से कम 71 लोगों की मौत हो गई और करीब सोग घयल हुए इसलामिक स्टेट ने इन विस्पोटों की जिम्मेदारी ली है सरकारी सववाद समीती सना के अनुसार पहला विस्पोट एक कार बम विस्पोट था एजनसी ने बताए कि इसके बाद दो आत्मगाती हमले हुए गौर तलमे के अपने घर और विदेश में लड़ने के लिए इरान पाकिस्तान में शियाओं की भरती के लिए बहुत सारा पैसा खर्च कर रहा है छे मैने पहले इस्लामिक स्टेट ने समुची दुनिया में शिया मस्जितों और शिया नागरिकों की हत्या करने का अभियान चलाया है यह उन शेत्रों में किया जा रहा है जहां आयस का कबजा है धर्म परिवर्तन के आरोप में तेरा इसाई गिरफतार राजस्थान में चुरू के सरदार शहर में स्थानिय लोगों के अनुसार इसाई मिशेनेरी से संबधित कुछ लोग गरीबों को प्रलोबन देकर धर्म परिवर्तन कराने का प्रयास कर रहे थे इसे शेत्र में तनाव फैल गया है मड़ीपूर से नो लोगों पर स्थानिय लोगों को घर घर जाकर धर्म परिवर्तन करने के लिए प्रेरित करने का आरोप लगाते हुए पुलिस को सुचना दी गई गड़ना की सुचना मिलने पर बजरंग दल और विश्व हिंदू परिशत के कारे करता भी मोके पर पहुच गए पुलिस की प्राथमिक जाच के अनुसार जहां पर ये तेरा लोग किराए के मकान में रहते थे वहां से ईसाई धर्म से जुड़ी कुछ सामगरी मिली है पुलिस मामले की जाच कर रही है